अब हम लोग बात करने वाले हैं एक और इंटरेस्टिंग से टैग के बारे में। टैग का नाम है iframe, मतलब inline frame. अब ये टैग के साथ में क्या होता है, ये टैग क्या करता है, ये हम लोग बात करेंगे विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर जा करके, प्रैक्टिकली देखेंगे कि ये टैग जो है वो क्या करता है, राइट। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं हमारे विजुअल स्टूडियो कोड पर और ये समझ लेते हैं कि iframe Tag क्या करता है। तो ये टैग को समझने के लिए मैंने यहाँ पर iframe dot H T M L नाम की एक, अ, फाइल बना ली है यहाँ पर। तो यहाँ पर जल्दी से हम लोग कुछ फॉर्मेलिटीज कर लेते हैं, जैसे हमारा ये ढांचा हम लोग ले लेते हैं पहले, राइट। तो ये मैं थोड़ा सा जूम भी कर दिया हूँ यहाँ पर। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अंडरस्टैंडिंग आई फ्रेम्स, राइट। तो ये iframe हम लोग अभी समझने वाले हैं। तो फटाफट बॉडी के अंदर आ जाते हैं, जो हम लोग सब करने वाले हैं वो बॉडी के अंदर ही है, राइट। तो अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर समझ लेंगे iframe क्या होता है। देखो यहाँ पर, यहाँ पर हमें आ रहा है iframe, राइट, एमेट बता रहा है कि iframe नाम का कुछ है, यहाँ पर हम लोग कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमें बता रहा है कि सोर्स क्या है, राइट। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये iframe क्या होता है, राइट। अब ये iframe मतलब inline frame. अब यहाँ पर आप लोग यूं बोल सकते हो कि आप लोगों के HTML document के अंदर एक दूसरा HTML document अगर आपको दिखाना है तो आप लोग iframes का इस्तेमाल कर सकते हो। अब अगर आप लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन लग रहा होगा कि अरे यार ये क्या बोल रहा है, हमारे HTML web page के अंदर और एक वेब पेज, तो हम लोग इंप्लीमेंट करके देखते हैं ये चीज की क्या होता है, राइट। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, अपने इस वेब पेज के अंदर मैं Gyanipandit का वेब पेज जो है वो लाने की कोशिश करूंगा यहाँ पर, राइट। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो the iframe element represents a nested browsing content, मतलब वेब पेज के अंदर वेब पेज, बड़ी अमेजिंग सी चीज है। और हाँ मैं ये हटा दूंगा, ठीक है, ये हटा देता हूं यहाँ पर। ये फ्रेम बॉर्डर मतलब क्या, वो जीरो वैल्यू वगैरह है। देखो यहाँ पर जीरो वैल्यू था तो बॉर्डर नहीं आएगा, और अगर वैल्यू वन है तो बॉर्डर आएगा, ऐसा होता है वो, राइट। लेकिन बहरहाल हम लोग यहाँ पर फ्रेम्स को समझ लेंगे, राइट। उस फ्रेम को बॉर्डर वगैरह देने के लिए वो चीज़ का इस्तेमाल होता है, बट फिर भी ठीक है, हम लोग वो नहीं लेंगे यहाँ पर। एसआरसी में मैं डाल दूंगा वो वेबसाइट का या वो वेब पेज का पता जो वेब पेज मुझे अपने वेबसाइट में दिखाना है, राइट। सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर मैं Gyanipandit का जो एड्रेस डाल दूंगा, Gyanipandit डॉट कॉम, राइट। तो ये मैंने डाल दिया Gyanipandit का एड्रेस। एंड, uh, यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, एक तरफ ब्राउजर में खोल लेते हैं अपना ये जो iframe dot H T M L है, और एक तरफ विजुअल स्टूडियो कोड को रख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये जो Gyanipandit की वेबसाइट है यहाँ पर एक छोटे से बक्से के अंदर नजर आ रही है, राइट। तो ये आप लोग देख सकते हो यहाँ पर, तो ऐसी चीजें होती है, राइट। अब ये तो बहुत ही छोटी लग रही है, तो हम मान लो थोड़ा सा ना हाइट वाइट डाल देते हैं थोड़ा सा। ये देखो height, height of the frame in C S S pixels, default डेढ़ सौ पिक्सल होती है, राइट। तो हम लोग डेढ़ सौ से थोड़ी सी ज्यादा कर देंगे, चलो पाँच सौ कर देते हैं, ठीक है, पाँच सौ पिक्सल कर देते हैं।
ये 500 पिक्सल कर दूंगा मैं। जैसे ही रिफ्रेश किया तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये बढ़ गया है थोड़ा सा, राइट, ये बढ़ गया है थोड़ा सा आप कंटेंट, मतलब ये जगह ज़्यादा ले ली है इसने, राइट। अब साथ में आप लोग विड्थ को भी कंट्रोल कर सकते हो। देखो विड्थ इसकी डिफॉल्ट होती है 300, width of the frame is 300 by default, right. तो ये विड्थ को हम लोग कर देंगे 500 अगेन, राइट, 500 बाय 500, या फिर मैं कर दूंगा 700 बाय 500, ठीक है, 700 बाय 500 ये हम लोग कर देंगे, राइट। आ, मतलब इतना 500 है, आ, जो हाइट है उसका 500 है और विड्थ जो है उसका 700 है, राइट। तो ये ये चीज़ होती है यहाँ पर। हम लोग इसको अगर रिफ्रेश कर देंगे तो आप लोग देख सकते हो कि इसने काफ़ी ज़्यादा हमारा जो वेब पेज है वो ले लिया है, राइट। मतलब काफ़ी ज़्यादा जगह हम, हमारी जो है ले ली है इसने। आप लोग अगर इसको जूम मतलब फुल स्क्रीन भी करते हो तो देखो ये इस कोने में आ रहा है, अगर इतना रखते हो तो ये इतनी जगह ले रहा है जितनी उसको चाहिए, राइट, जितनी हमने बोली है बेसिकली, राइट। अब मैं अगर करता हूँ यहाँ पर विड्थ हंड्रेड परसेंट तो ये हंड्रेड परसेंट विड्थ ले लेगा, राइट। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर इसने लगने वाली पूरी जगह ले ली है, राइट। ये देखो लगने वाली पूरी जगह ले ली। अब अगर मैं इसको फुल स्क्रीन भी कर दूंगा तो भी देखो ये पूरी जगह ले रहा है यहाँ पर, ये देखो पूरी जगह इसने ले ली, विड्थ पूरी ले रहा है। तो ये सारी चीजें होती है, मतलब आप लोग विड्थ को अगर हंड्रेड परसेंट रख देते हो तो ये पूरी विड्थ ले लेगा आपकी, राइट। मतलब आप आपके वेब पेज की जो भी विड्थ है अभी हंड्रेड परसेंट है यहाँ पर, तो ये हंड्रेड परसेंट ले रहा है। आप आपके वेब पेज को बड़ा कर दो तो बड़ा होने के बाद में वो जितना हंड्रेड परसेंट होता है उतना ले लेगा, राइट। ये चीज़ होती है। तो ये चीज़ बड़ी आसान है और आप लोग अपने वेब पेज के अंदर और वेब पेज डाल सकते हो, राइट। अब मान लो अगर आपको आपका ही कोई लोकल वेब पेज डालना है, राइट, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग एक कोशिश करते हैं कि अपना ही कोई वेब पेज डाल देते हैं। मैं डालूंगा section dot H T M L जो हमने बनाया था, राइट। तो ये section dot H T M L मैं डाल दूंगा। अब देखो यहाँ पर ये आ गया section dot H T M L, right. कितनी सिंपल सी बात है। देखो ये चीज होती है, आप लोग अपने वेब पेज के अंदर एक और वेब पेज डाल सकते हो and it's pretty much easy, right. And आप लोगों को अगर इसकी जरूरत है तो आप लोग इसको बड़े ही सहज तरीके से कर सकते हो, राइट। बहुत सिंपल सी चीज है ये। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये समझ गया होगा कि हम लोग अपने वेब पेज में एक और वेब पेज को कैसे ऐड करते हैं। इसे inline frame कहते हैं, राइट। iframe Tag का इस्तेमाल करके हम लोग ये चीज को बड़े ही सरल तरीके से कर सकते हैं, राइट। अगर आप लोगों को इसमें कोई भी दिक्कत है तो आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देख सकते हो एंड आप लोग चीज़ों को खुद ट्राई करो ताकि आप लोग ज़्यादा अच्छे से समझ सको। हम लोग फिलहाल बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट टैग्स को एक्सप्लोर करते हैं।